नमस्ते दोस्तों, B.A. Tartar Trading और Investing में आपका स्वागत है आज जो हम स्टोक डिस्कस करने वाले हैं, उसका नाम है Estral तो Estral Limited में आज बोटम से रिवर्सल हुआ तो चलिए हम स्टोक को चार्ट पे देखते हैं और क्या टार्गेट और स्टोक लोटम सकता है, वो जानते हैं जो नए व्योवर्स हैं, उनसे रिक्वेस्ट हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करते हैं चलिए हम स्टार्ट करते हैं Estral का चार्ट में तो यह Estral का डेली चार्ट है, आप देख सकते हैं Estral एक अपमूव में है, जिसका 50 EMA और जो 100 EMA और 200 EMA देखिए, एक सिक्वेंस में मतलब कि जब चोटा तमकाई में सबसे उपर होता है तो वो एक तरह से पोजिटिव टेन में होती है और आज इस स्टोक ने जो सारी EMA है, 15 EMA, 9 EMA और 20 EMA तीनों को क्रोज करके उपर भी क्लोज हुआ है साथ ही इसने जो 100 EMA के साथ, 100 जो परपल कलर की लाइन आपको दिख रहे होगी वो 100 EMA है, उसका सपोर्ट लेते हुए जो रेट केंडल बनी थी, उसी के आसपास क्लोज हुए और अगें जो अगले दिन जो ग्रीन केंडल बनी है, वो नीचे जाके नीचे से बाइं आई है और उपर क्लोज हुए और आज भी उपर अब अगर कल के ट्रेडिंग सेशन में ये प्राइस इसके उपर निकलती है आप देख सकते हैं, किसके ये प्राइस इसके उपर निकलती है तो ये हमेरे लिए एक positive point हो जाएगा जिसके लिए हमारे first target फिर हमारा हो जाएगा आपका जो Bollinger Band का top है वो 1968 का और फिर हमारा second target आपका जो हाई है दो हजार 51 रुपे का हमारा target होगा तो दो target हमारे पास है इसमें तो एक तो है हमारे Bollinger Band का top और दूसर हमारे target होगा यह जो हमारी range है यहां तक का तो यह आने वाले कुछ दिनों में हमें मिल सकते हैं और जो हमारे stop loss है इसमें यह आपका जो दो नो candle है उसका जो लो है इसके नीचे आपका stop loss रहेगा तो आइ थिंक कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और बने रहें B.A.Tutle Trading Audits में साथ ही आप join कर सकते हैं जो master class हम arrange कर रहे हैं आपको इस तरह की stock search करने के लिए जो आप इसके नर कौन सा scanner use कर सकते हैं क्या condition उसमें दे सकते हैं यह सब आपको उसमें सिखाया जाएगा free है 30 September 30 तारिक को दोपर में होगी आप link description में आप उसके लिए register कर सकते हैं और फिर मिलते हैं अपन class में चलिए thanks for watching the video